हमारे देश में आईएएस को डीएम बनना या कलेक्टर बनना के नाम से ज़्यादा देखा जाता है। मतलब लोगों का मानना ये होता है कि आईएएस मतलब डीएम बन जाएंगे, कलेक्टर बन जाएंगे। लेकिन वास्तविक रूप में आईएएस का क्या मतलब होता है, आईएएस का एग्जाम क्या होता है। देखिए, वैसे तो सबको जानकारी होती है कि आईएएस का एक बड़ा एग्जाम होता है, उसका एक बड़ा सिलेबस होता है और आईएएस के एग्जाम को क्वालिफाई करना भी अपने आप में बड़ी बात होती है। तो हाँ, ये सही है कि आईएएस के एग्जाम का बड़ा सिलेबस होता है और उसको क्वालिफाई करना अपने आप में बहुत मेहनत का काम है। तो चलिए हम समझते हैं कि आखिर आईएएस क्या है। सबसे पहले बात करते हैं कि आईएएस क्या है। बिल्कुल सिंपल भाषा में आपको मैं समझाता हूं कि आईएएस क्या है। देखिए, आईएएस हमारे देश की एक सर्विस है। आईएएस का पूरा नाम है इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस और हिंदी में जिसको कहते हैं भारतीय प्रशासनिक सेवा। अब ये सेवा है एक प्रकार की। इसके आप जब मेंबर बनते हैं, इस सेवा के मेंबर के बनने के बाद आपको अलग-अलग पद दिए जाते हैं जिनका अपना-अपना कार्य क्षेत्र होता है। अब इसको और सिंपल समझें, जैसे कि आईएएस एक सर्विस है, एक सेवा है। एग्जाम क्वालिफाई किया और आपको आईएएस सर्विस मिल गई, मतलब आप आईएएस के एक मेंबर बन गए और या कह सकते हैं आप एक आईएएस ऑफिसर बन गए। फिर जब आप आईएएस ऑफिसर बन जाएंगे उसके बाद आपकी सर्विस रिकॉर्ड के हिसाब से आपको अलग-अलग पद दिए जाएंगे। जैसे कभी छोटा पद, फिर उसके बाद बड़ा पद, फिर उससे और बड़ा, फिर उससे और बड़ा, और ऐसी ही एक सीढ़ी है जो आप क्रॉस करेंगे। तो मतलब कहने का ये है कि आईएएस कोई पद नहीं है, आईएएस एक सेवा है जिसको ज्वाइन करने के बाद, मतलब आईएएस ऑफिसर बनने के बाद आपको अलग-अलग पद दिए जाते हैं। तो ये तो हो गया आईएएस क्या है। और साथ में आपको ये बता दूं कि ये हमारे यहाँ ग्रुप ए की सर्विस है। ग्रुप ए में वो सर्विसें रखी गई हैं जिनके लिए बहुत ज़्यादा हाई सैलरी दी जाती है, हाई बेनिफिट्स मिलते हैं, मतलब सुविधाएं मिलती हैं और उसको वैल्यू भी हमारे यहाँ फर्स्ट क्लास की दी जाती है। तो इसलिए कहते हैं इनको ग्रुप ए की सर्विस। तो आईएएस एक ग्रुप ए की सर्विस है, उसके साथ साथ आईएएस एक ऑल इंडिया सर्विस भी है। अब ये ऑल इंडिया सर्विस क्या होता है? ऑल इंडिया सर्विस, अब ये क्या है? इसमें तीन शब्द हैं। ऑल मतलब सभी, इंडिया मतलब पूरा देश और सर्विस मतलब सेवा। तो आईएएस एक ऑल इंडिया सर्विस है, इसका मतलब ये है कि आईएएस के मेंबर बनने के बाद, मतलब आईएएस ऑफिसर बनने के बाद पूरे देश में कहीं भी आपको काम करने को दिया जा सकता है। ये डिपेंड करता है सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर, केंद्र सरकार के ऊपर। जैसे कि हमारे यहाँ मेजर रूप से दो सरकारें काम करती हैं, एक केंद्र सरकार और एक राज्य सरकार। तो इसमें डिपेंड करता है कि केंद्र सरकार आपको कहाँ भेजती है। मतलब आपको केरल भी भेज सकती है, आपको यूपी भी भेज सकती है, आपको उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश और चाहे आपको असम भेज सकती है या नागालैंड भेज सकती है, तो ये डिपेंड करता है सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर। इस पर भी अलग अलग नियम बने हुए हैं, वो हम बाद में बात करेंगे। तो आपको ये समझ में आ गया कि आईएएस ऑल इंडिया सर्विस है और इसका मतलब क्या है। ऑल इंडिया सर्विस केवल हमारे यहाँ तीन है, एक, दो और तीन, जिसमें पहला आईएएस और दूसरा आईएफएस और तीसरा आईपीएस। आईएफएस का मतलब है इंडियन फॉरेस्ट सर्विस और आईएएस बता चुका हूं, और आईपीएस का मतलब इंडियन पुलिस सर्विस। तो ये तीन सर्विसें हैं जो ऑल इंडिया सर्विस है, मतलब इनके ऑफिसर बनने के बाद पूरे देश में कहीं भी काम करने को दिया जा सकता है। अब इसके बाद हम ये समझते हैं कि आईएएस का एग्जाम क्या होता है और इसको कौन-कौन लोग दे सकते हैं और कब दे सकते हैं, उसके लिए क्या-क्या लिमिट्स या क्या-क्या शर्तें रखी गई हैं। तो अब हम समझते हैं एग्जाम के बारे में कि एग्जाम क्या है। देखिए, इस एग्जाम के तीन स्टेज हैं। नंबर एक पीटी, इसको मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ प्रीलिम्स एग्जाम, और नंबर दो मेंस एग्जाम, और नंबर तीन स्टेज है इसका इंटरव्यू। नंबर थ्री स्टेज है इसका इंटरव्यू। तो इसके तीन स्टेज हैं, इसके तीनों स्टेजों को क्लियर करना होता है। मैं आपको बता दूं कैसे क्लियर करना होता है। जैसे कि पीटी के लिए कोई भी व्यक्ति अप्लाई कर सकता है, बस उसकी एज 21 साल पूरी हो जाए, 21 साल का वह व्यक्ति हो जाए, और उसने ग्रेजुएशन में, ग्रेजुएशन का मतलब ये है कि उसने बीए, बीएससी, बीसीए, बीई इस टाइप के उसने कोई भी डिग्री कंप्लीट कर ली हो या वो फाइनल ईयर में हो, इस चीज़ पर ध्यान देना, या उसने कंप्लीट कर ली हो और या वो फाइनल ईयर में हो, या वो फाइनल ईयर में हो फिर भी अप्लाई कर सकता है। तो इसको देने के लिए शर्तें केवल ये दो स्पेशल समझ लीजिए, 21 साल और ग्रेजुएशन के या तो फाइनल ईयर में हो या आपने पूरी कंप्लीट कर ली हो, तो आप पीटी एग्जाम दे सकते हैं, प्रीलिम्स एग्जाम दे सकते हैं, जिसको शॉर्ट में प्री एग्जाम के नाम से भी जाना जाता है। उसके बाद बात आती है मेंस एग्जाम की। तो इसमें ऐसे समझ लीजिए कि जितने भी कैंडिडेट चाहें अप्लाई कर देंगे, 8 लाख, 10 लाख, 12 लाख, लेकिन जो हर साल लोग एग्जाम देते हैं उनकी संख्या है लगभग 5 या 6 लाख। 5 या 6 लाख स्टूडेंट एग्जाम देते हैं और उसमें से केवल 8 या 10 हजार या 12 हजार, मतलब 8 से लेकर 12 हजार के बीच में जो कैंडिडेट हैं उनको पास किया जाता है मेंस एग्जाम के लिए कि अब वो मेंस एग्जाम दे सकते हैं। बाकी जो हैं उनको सबको बाहर कर दिया जाता है। लेकिन ये आपको ध्यान रहे कि जो इसके जो नंबर हैं वो आपके इसमें जोड़े नहीं जाएंगे। मतलब जो आपकी कट ऑफ लगेगी या जो आपके नंबर जोड़ना स्टार्ट की प्रक्रिया है वो होती है मेंस से। मेंस से चलता है और इंटरव्यू के भी नंबर जोड़े जाते हैं। मेंस आपका 1750 नंबर का होता है और इंटरव्यू आपका 275 नंबर का होता है। तो फिर मेंस से आपकी प्रक्रिया चलती है कि आप कितने नंबर लेके आते हैं, उसमें से वो इकट्ठे किए जाएंगे। फिर उसके बाद फिर प्रक्रिया क्या चलती है कि 8 से जो 12,000 लोग हैं इनमें से ज़्यादा से ज़्यादा, ये अलग-अलग ईयर पे डिपेंड करता है, ज़्यादा से ज़्यादा जो वैकेंसी आई हुई हैं उसके 3 गुने या 4 गुने लोग लिए जाते हैं। मतलब ये है कि वैकेंसी अगर 1000 होगी तो आप ऐसे समझ लीजिए कि 3000 से 4000 के बीच में ये लेंगे इंटरव्यू के लिए, मतलब 3-4 हज़ार यहाँ पहुँच जाएंगे। किसमें से? 8 और 10 के बीच में जो संख्या ली है उन्होंने, ये मतलब पक्की डिसाइड नहीं होती है पहले से। ये यूपीएससी जो है एक आयोग है, वो अपने हिसाब से डिसाइड करता है कि इस बार हमें कितने लेने हैं या अगले साल में कितने लेने हैं। मोटे तौर पे समझिए 3-4 हज़ार यहाँ पहुँचेंगे और इनसे इंटरव्यू दिलवाया जाएगा। अब इंटरव्यू में 275 में से जितने नंबर ले आते हैं वो इनके इसमें जोड़ दिए जाएंगे। 1750 में से ये जितने लेके आते हैं, मान लीजिए 1750 में से कोई लेके आया 950 और इधर 275 में से कोई लेके आया, मान लीजिए 180 ले आया, तो अब जो कट ऑफ लगेगी वो 950 और प्लस इसके जो 180 हैं इनको जोड़ के देखा जाएगा कि आखिर कितने लोग ऐसे हैं जिनके नंबर इससे ज़्यादा आए हुए हैं और फिर वैकेंसी कितनी है, फिर इसकी कैटेगरी क्या है, ये सारा सिस्टम चलता है जो अपने आप में एक अलग नियम इसका है, उस पर हम बाद में बात करेंगे। तो इस टाइप से जो व्यक्ति मेंस एग्जाम में नंबर लेके आता है, मार्क्स लेके आता है और जो इंटरव्यू मार्क्स लेके आता है, उनको दोनों को जोड़ा जाता है और फिर कट ऑफ लगाई जाती है और जिन कैंडिडेट के मार्क्स अच्छे होते हैं उनको आईएएस के लिए सिलेक्ट कर लिया जाता है। उसके बाद उनकी ट्रेनिंग होती है, फिर ट्रेनिंग के जो भी अलग-अलग प्रोसेस हैं वो पूरे किए जाते हैं, उसके बाद फाइनली वो आईएएस ऑफिसर बन जाते हैं। तो इस प्रकार से आईएएस का एग्जाम क्या है और IAS Kya hota hai आपको समझ में आ गया होगा। और अगर इसके सिलेबस को समझना है तो इसके सिलेबस अपने आप में अलग है, पीटी का अलग है, मेंस का अलग है। मेंस के सिलेबस को समझने के लिए आप चाहें तो यूपीएससी की वेबसाइट से भी चेक कर सकते हैं, या आपको किसी और वीडियो में अच्छी तरीके से समझा दिया जाएगा कि आखिर इसका जो सिलेबस है वो क्या है, सिलेबस को कैसे तैयार किया जाता है, कब तैयार किया जाता है, इसके लिए क्या सही समय होता है और किस तरीके से तैयार किया जाता है, ये सारी बातें बता दी जाएंगी।